हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। सो फाइनली दोस्तों, अगर आप भी ola cab से कंटिन्यू बुकिंग करते हैं, आप ट्रेवलिंग करते हैं इससे दो पहिए से चार पहिए से, तो आप इसमें एक आपको जानकारी और होनी चाहिए, अगर आपने इसको बुक कर लिया है तो कैंसिल कैसे करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि मान लीजिए मुझे अगर किसी मैंने कैब को बुक कर लिया और मुझे उसको कैंसिल करना है, तो कैंसिल करने क्या क्या स्टेप आपको फॉलो करने पड़ेंगे, और इसमें बहुत सारे कुछ अगर आपने गलती की तो आपको पैसा भी पेड करना पड़ेगा फर्जी का। तो चलिए आपको बताते हैं सिंपल स्टेप में आपको कैंसिल कैसे करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपके पास में ये ऐप होना चाहिए ola मनी का, ठीक है। ola मनी का जो ऐप है इसको आप अपने आपके फ़ोन में होना चाहिए। और यहाँ पे होने के बाद देखिए, अगर आपने कोई बुक कर रखा होगा पहले से, तो यहाँ पे नीचे आपका दिखाई पड़ेगा ड्राइवर अराइव्ड, ठीक है। ट्रैक राइड पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको देखिए, जैसे आप राइड पर क्लिक करेंगे तो आपके पास में यहाँ पे ऑप्शन आपको दिखाई पड़ने लगेंगे। आपको यहाँ पे इनका गाड़ी नंबर शो करेगा, कॉन्टैक्ट आ रहा है, कैंसिल का आ रहा है और सपोर्ट का आ रहा है। तो हमें क्या करना है, हमें कैंसिल करना है, तो हम कैंसिल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन पूछेगा, इन ऑप्शन को आपको ध्यान देना है। पूछ रहा है यहाँ पे driver asking me to cancel और driver on the chat call, ठीक है, wrong vehicle number, my region is not listed, driver demanded extra cash, driver instead taking directly offline, selected wrong pickup. तो हमने यहाँ पे मुझे क्या करना है कि मैंने मान लीजिए मैं गलत पे जो सेलेक्ट कर लिया, मुझे कहाँ से कहाँ तक जाना, मैंने वो गलत कर लिया है। तो हम इस पर ये वाला जो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ये वाला रॉन्ग वाला, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे और कैंसिल राइड पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए आपके पास में यहाँ पे ऑप्शन भी आएगा और मैसेज भी आपके पास में आ जाएगा, booking cancelled, your booking with the ये नंबर आ गया, हैज़ बीन कैंसिल सक्सेसफुली। अब हमारा जो कि क्या हुआ, हमारा जो बुक था वो हमारा कैंसिल हो गया। हमने यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दिया। अब हमारा आप देख पाएंगे फिर से फ्रेश में आ चुका है। अब आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ठीक है। हमने जो हमारी राइड है वो कोई भी यहाँ पे राइड पहले से नहीं पड़ी है, ये वाली राइड जो थी, और इसको हमने यहाँ पे क्या किया, कैंसिल कर दिया है। तो इस तरह से आप इसको कैंसिल कर सकते हो, कोई भी चार्जेस आपके नहीं पड़ेंगे। अगर आप अदर कोई ऑप्शन सेलेक्ट करते हो तो आपको वहाँ पे दिक्कत हो सकती है। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग हमें कमेंट में ज़रूर बताना, और कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो मिलते हैं ऐसे नई वीडियो के साथ में।